तो हेलो दोस्तों, अगर आपका ration card में नाम नहीं है तो आप ration card online कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप किसी की और ration card में अपने मम्मी पापा या किसी घर के सदस्य मेंबर का ration card में नाम जोड़ना, तो वो भी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आप नाम भी जुड़वा सकते हैं और ration card में किसी और ration card में अगर चाहते हैं घर का कोई सदस्य का नाम छूट गया है, किसी व्यक्ति का नाम छूट गया है, तो उनका नाम भी आप ration card में ऐड करवा सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो चलिए क्या क्या दस्तावेज लगेंगे और कैसे करना है, सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो Subscribe कर लीजिए और वीडियो को Like कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे बिहार सरकार का ई पी डी एस जो गवर्नमेंट ऑफ बिहार का ये साइट है, यहाँ पे आना है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे अगर आपको नया ration card बनवाना है तो यहाँ पे आइए। अगर ऑनलाइन करना है तो दोस्तों नया ration card बनवाने के लिए क्या है कि आप ऑनलाइन करके बना सकते हैं। यहाँ पे apply for online R C है, इस पर आप क्लिक करके अगर नया ration card बनवाना है तो आप बनवा सकते हैं। तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया, अगर उस, उस वीडियो को नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं। अगर चाहते हैं दोस्तों कि आप अपना नया ration card नहीं बनवाना है, अगर किसी व्यक्ति का नाम जुड़वाना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको R T P S counter पर जाना होगा जो कि आपके ब्लॉक में रहता है। वहाँ पे जाना है, वहाँ पे जाके आप अपना ration card में नाम जुड़वा सकते हैं। तो उसके लिए क्या क्या लगेंगे और दोस्तों कैसे करना है, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको दिखाते हैं उसके लिए दस्तावेज क्या क्या लगेंगे आपको। तो यहाँ पर आइए, आप अपने ब्लॉक में जाइएगा तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी देखने को। तो वहाँ पे चलिए ये दिखाते हैं कि आपको अपने ब्लॉक पे, ब्लॉक में जाइएगा तो वहाँ पे नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, वहाँ पे प्रपत्र ख ration card में नए नाम जोड़ने के लिए आवश्यक कागजात। तो दोस्तों अगर आपको ration card में नाम जोड़वाना है, नए नए नाम जोड़वाना है ration card में, तो उसके लिए आपको प्रपत्र ख लगेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, निवास प्रमाण पत्र आपका लगेंगे, जाति प्रमाण पत्र लगेगा, आय प्रमाण पत्र लगेगा और नाम जोड़ने वाले सभी सद-, सभी व्यक्तियों का आधार कार्ड, जितना का नाम जोड़वाना चाहते हैं तो उनका यहाँ पे आधार कार्ड लगेगा। उसके बाद पूर्व में निर्गत ration card नाम जोड़ने वाले सभी सदस्य, तो जितने नाम जोड़वाना है उन सबको ब्लॉक में जाना होगा दोस्तों। और आपको जो जो ये मैं यहाँ पे दिखाया हूँ कागजात वो आपको लेके जाना होगा, तभी जाके आपका ब्लॉक में नाम जुड़ेगा। और आपको Form ख डाउनलोड करना होगा। तो Form ख डाउनलोड कैसे करना है मैं उसका आप लोगों को लिंक दे दूँगा, आप उस फॉर्म को डाउनलोड करके ये जाके अपना ब्लॉक में नाम जुड़वा सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आइए यहाँ पे एक लिंक है ration card Form प्रपत्र ख, तो इस पर हम क्लिक करके उसको डाउनलोड कर लेते हैं, उसको दिखाते हैं आपको कैसा रहता है। तो यहाँ पे ये, ये ओपन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों प्रपत्र ख है, प्रपत्र ख है, तो इसमें आपको ये फॉर्म डाउनलोड कर लेना या फिर आपको कहीं पे मिल जाएगा। तो इसमें आपको आवेदक का नाम, पारिवारिक photo, Aadhaar number, mobile number, आवेदक के पति, पूर्व आवासीय पता, विद्यमान ration card संख्या। उसके बाद यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, जितना आपका भी नाम जुड़वाना चाहते हैं नंबर बाय नंबर करके यहाँ पे पिता पति का नाम डालना है, लिंक, लिंग डालना है, उम्र, वैवाहिक स्थिति और संबंध डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार नंबर, मोबाइल नंबर वही डालना है, यहाँ पे सारा कुछ, व्यावसायिक आमदनी स्रोत यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको इसमें से सभी वाले पे नहीं नहीं टिक लगाना है। उसके बाद आप शहरी क्षेत्र से है तो आपको ख भरना होगा, अगर ग्रामीण क्षेत्र से तो आप क ऊपर वाले में नहीं टिक लगाइए और शहरी क्षेत्र से तो आप ख भरिएगा।
तो इस प्रकार से दोस्तों और घोषणा पत्र है, यहाँ पे आप अपना नाम लिखवा दीजिएगा जिनका भी राशन कार्ड है, और इस फॉर्म को लेके आप अपने आरटीपीएस अकाउंट पे जाके जमा कर दीजिएगा तो आपका राशन कार्ड में नाम जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना नया राशन कार्ड में नाम जुड़वा सकते हैं। और नया राशन कार्ड बनाना है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं, उसके लिए आपको ब्लॉक जाने की जरूरत नहीं है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।